कि आप अपनी फाइल या फोल्डर या किसी सब फोल्डर को कैसे हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आप विंडो प्लस ई दबाइएगा तो आपका विंडो एक्सप्लोरर फाइल एक्सप्लोरर खुल जाएगा। उसमें हम लोग डाउनलोड में जाएंगे क्योंकि हमने वो फोल्डर डाउनलोड में बना रखा है। तो उस फोल्डर को हम लोग खोल लेंगे जिसको हम लोग को हाइड करना है। तो यहाँ पर जब उस फोल्डर के पास जाएंगे तो ये फोल्डर देखिए अभी हाइड नहीं है। अब हम लोग ऑल्टर प्लस we दबाएंगे तो आपके पास तीन ऑप्शन आ जाएगा, H T, H F, H H. H H for hidden item है, H F for file name extension है और H T is for item check box है। तो दो तो पहले ही से चेक रहते हैं। अब जब हम इसको पहले ही से चेक रहते हैं, अब हम जब इस फोल्डर को क्लिक करेंगे तो इस फोल्डर पर राइट क्लिक करके हम लोग प्रॉपर्टी करेंगे। प्रॉपर्टी करने पर इसमें हिडन ऑप्शन आ जाएगा। उस हिडन ऑप्शन को हम लोग क्लिक करके अप्लाई कर देंगे तो आपकी फाइल अप्लाई फोल्डर जो है वो हिडन हो जाएगा। अब इसमें दो ऑप्शन पूछ रहा है, इसमें पूछ रहा है apply changes to this folder only और apply changes to this folder, sub folder and files. तो हम लोग पहले अप्लाई फोल्डर पे करते हैं, ओके करते हैं और ओके कर देते हैं तो आपका फोल्डर जो होगा वो हाइड हो जाएगा। अब ये फोल्डर हाइड हो गया। तो ये देखिए इम्पोर्टेंट फोल्डर हम लोग ने हाइड किया था, ये हाइड हो गया। अब अगर इसको यहाँ से हटा देंगे तो देखिए आपका इम्पोर्टेंट फोल्डर नहीं दिखेगा। तो देखने के लिए हिडन वाले पे क्लिक करना पड़ेगा और नहीं देखने के लिए आपको हिडन वाले पे क्लिक नहीं करना पड़ेगा। अब जब आप हिडन दबाइएगा तो देखिए फाइल और फोल्डर आपका नहीं दिखेगा। ये देखिए इम्पोर्टेंट फोल्डर हाइड हो चुका है। जब हम लोग हिडन आइटम देखना चाहेंगे तो क्लिक कर देंगे शो और हाइड। यहाँ पर एक बार ये करेंगे तो दिख जाएगा और एक बार नहीं करेंगे तो नहीं दिखेगा। तो ये देखिए यहाँ से गायब हो गया इम्पोर्टेंट फोल्डर। तो जब आप हिडन पर क्लिक कर दीजिएगा तो आपका जो भी फोल्डर हिडन है वो दिखने लगेगा। अब हम लोग ने इसको देख लिया कि फोल्डर उसने हाइड कर दिया। अब हम किसी पर्टिकुलर फाइल को अगर हाइड करना चाहते हैं तो इसके अंदर हम लोग जाएंगे। इसके अंदर बहुत सी फाइल पड़ी है। इसमें ये देखिए ये फाइल हमने हाइड की है। अगर इसको यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ये फाइल नहीं दिखेगी। तो जो फाइल हम लोग हाइड कर देंगे वो यहाँ हिडन पे अनचेक करने पर नहीं दिखेगी और चेक कर देंगे तो वो फाइल दिखने लगेगी। इसी तरह से बाहर फिर आते हैं हम लोग इम्पोर्टेंट फोल्डर पे।
और यहाँ से अब जो दूसरा ऑप्शन है वो करके देखेंगे, तो प्रॉपर्टी करेंगे और यहाँ से जा कर के देखेंगे। ये देखिए हिडन दिया है ना, तो इसको ये किया, हिडन किया, एडवांस किया। एडवांस में कंप्रेस कंप्रेस करेगा, अभी कंप्रेस नहीं करना हमको, तो बस ये अप्लाई कर दिया। हिडन वाले को तो अप्लाई किया ही था, अप्लाई करेंगे। अब आया ये वाला ऑप्शन आया था ना, second option, apply changes to this folder and sub folder. तो अब की वो फोल्डर को भी करेगा, सब फोल्डर को भी हाइड करेगा। तो ओके कर देंगे हम लोग और नीचे जा कर के इसको हिडन करेंगे और अप्लाई कर देंगे और ओके कर देंगे। तो ये क्या होगा, सब फोल्डर को भी हाइड कर देगा। तो अब इसमें देखिए हम जाते हैं तो देखिए ये सारा कुछ आपका हाइड हो गया, फाइल भी हाइड हो गई, सब फोल्डर भी हाइड हो गया। और इसको अगर हटा दें तो अब ये नहीं दिखेगा, पूरा का पूरा चला जाएगा। और फिर क्लिक करेंगे तो फिर दिखने लगेगा। अब डाउनलोड में हम लोग आते हैं और इसको अनहाइड करते हैं। हम लोग ने हाइड करना तो सीख लिया, अब अनहाइड कैसे करेंगे इसको कि फाइल कभी अगर ज़रूरत पड़े काम करने के लिए तो करें। तो फिर से इसी पे जाइए, प्रॉपर्टी पे जाइए, प्रॉपर्टी पे जाकर हिडन को फिर से दबाइए और अप्लाई करिए। तो फिर से ऑप्शन आएगा, ओके कर दीजिए। अब की बार ये अनहाइड हो जाएगा और ओके कर दीजिए। अब ये देखिए आपका पूरा फोल्डर अनहाइड हो गया। इसी तरह से आप dos prompt पे भी काम कर सकते हैं। उसके लिए विंडो दबा करके आर दबाइएगा जब आप, तो सी एम डी आ जाएगा, ओके करिएगा। ओके करने के बाद यहाँ पर आपका ओके करने के बाद यहाँ पर आपको attrib लिखना पड़ेगा, attrib स्लैश क्वेश्चन मार्क। तो आपके सामने देखिए सारे attrib के ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर आपको जिस ड्राइव में फाइल है, ड्राइव का नाम, उसका पाथ और फाइल नेम देना पड़ेगा। तो आपकी फाइल डायरेक्टली कमांड से आपकी फाइल डायरेक्टली कमांड से हाइड हो जाएगी। और यहाँ पे देखिए इतने ऑप्शन है, प्लस करने से attrib सेट होगा, माइनस करने से attrib हट जाएगा। तो हिडन करना है तो प्लस एच लिखना पड़ेगा, प्लस फाइल नेम का पाथ देना पड़ेगा। तो इस तरह से आप डॉस में भी इसको कर सकते हैं। So this is all today viewer. हमने आपको आज डॉस में भी और विंडो में भी कैसे फोल्डर और फाइल हाइड करते हैं और अनहाइड करते हैं बताया।
और अगर आपको और कुछ डिटेल चाहिए तो बताइएगा, हम उस पर कमांड डॉस कमांड को भी आपको पढ़ा सकते हैं, तो आप उसको देख करके अपनी फ़ाइल को हाइड कर सकते हैं, अपनी इम्पोर्टेंट फाइल को, और लोगों को देखने से बच सकते हैं। So this is all today viewer. If you like this information, please share and subscribe my channel Ratan Agarwal I T Informer. Follow my all social media link, join my Telegram channel, uh, and go to the community to comment there and poll में आंसर दीजिए। और प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। आप लोग सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, लाइक करना भूल जाते हैं, शेयर करना भूल जाते हैं। प्लीज़ ज़रूर से करिए। Thank you.